हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल govind lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा आठ विज्ञान विषय के अध्याय आठ बल तथा दाब के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। बच्चों, आपकी नवीनतम पाठ्यपुस्तक के अनुसार अध्याय एक से लेकर सात तक सभी के अभ्यास प्रश्न मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। तो बच्चों चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। बच्चों सबसे पहले हम बात कर रहे हैं प्रश्न संख्या एक। दिया गया है कि चुंबक एक लोहे के टुकड़े को अपनी ओर आकर्षित करता है, क्या आकर्षण भी एक खिंचाव या अभिकर्षण है? किसी चुंबक के दो समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण के बारे में आप क्या सोचते हैं? यह खिंचाव है या धक्का है? क्या कह रहा है कि चुंबक का जो एक टुकड़ा है वो लोहे के एक टुकड़े को अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक है। उसी तरह बच्चों चुंबक के जो दो समान ध्रुव हैं उनके बीच क्या होता है? प्रतिकर्षण। तो क्या यह खिंचाव है या धक्का है? तो बच्चों हाँ, आकर्षण भी क्या है? आकर्षण भी एक प्रकार का खिंचाव ही है, ठीक है। जैसे किसी चुंबक के दो समान ध्रुवों के बीच प्रतिकर्षण वो क्या होता है? वो धक्का होता है। देखो बच्चों, जब चुंबक लोहे की कीलों को अपनी ओर खींचता है तो वो क्या है बच्चों? वो आकर्षण है, अभिकर्षण है, ठीक है। लेकिन जब एक चुंबक के दो समान ध्रुव, ठीक है, जैसे ये एक चुंबक है, इसका ये साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है, इसी तरह ये एक और चुंबक है, इसका ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, तो दोनों ध्रुव कैसे है बच्चों? समान ध्रुव है, ठीक है। तो जब बच्चों समान ध्रुव हो तो बच्चों समान ध्रुवों के बीच में क्या होता है? प्रतिकर्षण। क्या होता है बच्चों? प्रतिकर्षण, यानी वो एक दूसरे को क्या करते हैं? धक्का देते हैं। क्या देते हैं बच्चों? धक्का, यानी दूर धकेलते हैं। और जब विपरीत ध्रुव हो, क्या हो बच्चों? विपरीत ध्रुव, यानी एक उत्तरी ध्रुव है और एक आपका दक्षिणी ध्रुव है, तो बच्चों उनके बीच क्या होगा? आकर्षण। क्या होगा बच्चों? आकर्षण, यानी वो क्या है? वो एक प्रकार का खिंचाव है, ठीक है। दोनों ध्रुव एक दूसरे को अपनी ओर खींचने का प्रयास करेंगे। तो बच्चों इस प्रश्न में यही बात बताई गई है कि जब चुंबक एक लोहे के टुकड़े को अपनी ओर आकर्षित करता है तो वहां पर क्या होता है? आकर्षण होता है, अभिकर्षण होता है। वही जब चुंबक के दो समान ध्रुवों को पास में लाया जाता है तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं? प्रतिकर्षित करते हैं, यानी एक दूसरे की ओर धक्का लगाते हैं, एक दूसरे को दूर धकेलने की कोशिश करते हैं, तो वहां पर क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है, जो कि एक प्रकार का धक्का है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या दो।
यदि किसी वस्तु पर विपरीत दिशाओं में लगने वाले बल बराबर है तो क्या उस वस्तु पर लगने वाला नेट बल शून्य होगा? बिल्कुल सही बात है बच्चों। यदि कोई वस्तु है जिसके ऊपर, ठीक है, दोनों विपरीत दिशाओं में, जैसे F, ये एफ एस है और ये F है, देखो F इस दिशा में बल लगा रहा है और एफ एस इस दिशा में बल लगा रहा है, ठीक है, दोनों बराबर मात्रा में बल लगा रहे हैं। समझ लीजिए ये भी फाइव न्यूटन लगा रहा है और ये भी फाइव न्यूटन लगा रहा है। तो ऐसी स्थिति में इस वस्तु पर लगने वाला जो परिणामी बल होगा वो कितना होगा बच्चों? शून्य होगा। कितना होगा? शून्य होगा। और वस्तु की स्थिति में कुछ भी परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है, यानी जो मोशन है, वस्तु की जो गति है, उसमें कोई गति हमें देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जब दोनों दिशाओं में लगने वाला बल अगर समान है तो इस वस्तु पर लगने वाला जो परिणामी बल है वो क्या होगा बच्चों? वो आपका शून्य होगा। और ऐसी स्थिति में वस्तु की गति में कोई परिवर्तन नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न संख्या तीन, जल संभरण के लिए प्रयोग किए जाने वाले पाइपों के लीक करते हुए जोड़ों या सुराखों से पानी के फुव्वारे बाहर आना क्या पानी द्वारा पाइप की दीवारों पर लगाए जाने वाले दाब के कारण होता है? कभी कभार आपने देखा होगा कि जब प्लास्टिक के पाइपों से होकर पानी को गुजारा जाता है और जो पानी के पाइप होते हैं यदि वो कहीं पे लीक हो जाते हैं तो वहां से पानी फव्वारे के रूप में, तेज धार के रूप में क्या होता है, बाहर निकलता है। तो क्या ऐसी स्थिति में जो पानी बाहर निकल रहा है वो उस पाइप की दीवारों पर लगाए जाने वाले दाब के द्वारा निकल रहा है कि नहीं निकल रहा? तो बच्चों बिल्कुल सत्य बात है कि जब किसी पाइप से होकर पानी को गुजारा जाता है तो उस पानी के द्वारा उस पाइप की दीवारों पर जो दबाव लगाया जाता है उस दबाव की वजह से वो पानी क्या होता है, बाहर फव्वारों के रूप में बहुत तेज गति से बाहर निकलता है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या चार, यदि सिर का क्षेत्रफल पंद्रह सेंटीमीटर गुणा पंद्रह सेंटीमीटर है तो सिर पर वायु कितना बल लगा रही है? तो बच्चों देखो सिर का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, पंद्रह गुणा पंद्रह यानी कि दो सौ पच्चीस सेंटीमीटर। ठीक है, और दो सौ पच्चीस सेंटीमीटर और वायुमंडल की ऊंचाई के स्तंभ में वायु का जो भार है वो लगभग दो सौ पच्चीस के जी द्रव्यमान के किसी पिंड के भार यानी दो दो हजार दो सौ पचास न्यूटन के बराबर होता है। यानी क्षेत्रफल कितना है, दो सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, और जो वायु के स्तंभ में इसका जो भार होगा वो कितना होगा बच्चों, लगभग दस न्यूटन भार होगा। ठीक है, तो जब इसका दस से गुणा हो जाएगा तो जो कुल भार है वो कितना हो जाएगा बच्चों, बाईस सौ पचास न्यूटन के बराबर सिर के ऊपर भार वहन हो रहा होगा। ठीक है, यहाँ पर बच्चों देखो ये दस क्या है, दस बच्चों जो वायु के अंदर गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है वो कितना है बच्चों, वो हम मान रहे हैं दस न्यूटन, लगभग कितना मान रहे हैं दस न्यूटन। तो बच्चों दो सौ पच्चीस का जब दस से गुणा होगा तो किसके बराबर हो जाएगा, बाईस सौ पचास न्यूटन के बराबर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि बच्चों आप सबको पता है कि जो भार का सूत्र होता है, ठीक है, भार का सूत्र क्या होता है, भार का सूत्र होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण। क्या होता है, द्रव्यमान गुणा त्वरण, W equal to M G. तो द्रव्यमान यहाँ पर जो क्षेत्रफल है वो कितना है, वो है बच्चों दो सौ पच्चीस, और गुरुत्वीय त्वरण या जो गुरुत्वीय भार लग रहा है वो कितना है बच्चों दस। तो इसका जब दस से गुणा हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, बाईस सौ पचास न्यूटन के बराबर सिर पे भार वो व्यक्ति वहन कर रहा है। आगे बच्चों अब बात कर रहे हैं अभ्यास प्रश्न की। अभी तक हमने जो भी प्रश्न पढ़े वो आपके पाठ के भीतर कहीं ना कहीं दिए हुए हैं। ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं पाठ के पीछे जो अभ्यास के प्रश्न दिए गए हैं उन प्रश्नों की। देखो बच्चों, धक्के या खिंचाव के कारण वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन के आपको दो दो उदाहरण देने हैं। धक्के या खिंचाव के कारण वस्तु की गति की अवस्था में परिवर्तन। तो देखो बच्चों, पहला उदाहरण है कि क्रिकेट मैच में जब क्षेत्र रक्षक यानी जो फील्डर है वो जब गेंद को धक्का लगाकर क्या करता है, रोकता है। ठीक है, तो वहां पर क्या कर रहा है, वो धक्का लगा के गेंद को रोक रहा है। दूसरा है, चलती हुई गाड़ी को रोकने के लिए क्या लगाई जाती है, ब्रेक लगाई जाती है। तो उस समय जो ब्रेक है वो क्या करता है, टायरों को खींचता है, वहां पर रोक लगाता है, उनकी गति को कंट्रोल करता है। तो बच्चों ये दो उदाहरण है जहां पर हम कह सकते हैं कि धक्के या खिंचाव के कारण वस्तुओं की गति की अवस्था में क्या होता है, परिवर्तन होता है। और चित्र देख लो, जैसे जो गोली है वो गोल को बचाते हुए तो वो क्या कर रहा है, गेंद के ऊपर धक्का लगा रहा है, बल लगा रहा है। फिर बच्चों ये हॉकी का खिलाड़ी गेंद पर प्रहार कर रहा है, तो ये क्या कर रहा है, ये गेंद को धक्का मार रहा है आगे की तरफ। और जो क्षेत्र रक्षक है वो जब गेंद को रोक रहा है, ठीक है, तो क्या कर रहा है, गेंद को धक्का लगा के रोक रहा है, उसके बीच में बाधा उत्पन्न कर रहा है। तो ये कुछ उदाहरण है जिसकी मदद से हम कह सकते हैं कि यह धक्के या खिंचाव के कारण वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन होता है। जैसे कोई गेंद पड़ी है, उसने आपको आपने उसको किक मार दी तो उस पर धक्का लगाया, बल लगाया, उसके कारण क्या होगा, उसकी गति की अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा। जैसे आप साइकिल चला रहे हो, आपने पेंडल जोर से घुमाया यानी उस पर ज्यादा जोर बल लगाया तो साइकिल तेज गति से चलने लगेगी। तो हम कह सकते हैं कि धक्के या खिंचाव के कारण हम वस्तुओं की गति की अवस्था में परिवर्तन कर सकते हैं। अगला बच्चों, ऐसे दो उदाहरण दीजिए जिनमें लगाए गए बल द्वारा वस्तु की आकृति में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए। जैसे बच्चों रबड़ बैंड को खींचना, तो जब रबड़ बैंड के ऊपर आप दोनों भागों से खींचोगे तो उस पर आप क्या लगा रहे हो, बल लगा रहे हो, तो रबड़ बैंड की जो आकृति है वो क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। इसी तरह जो रबड़ की गेंद है उस रबड़ की गेंदों को अगर दोनों हाथों से दबाओगे तो उसकी जो आकृति है जो वो क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। ठीक है, अगला, निम्नलिखित कथनों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। आपके सामने चार रिक्त स्थान दी गई है, हमें उनकी पूर्ति करनी है। देखो बच्चों, पहली खाली जगह है, कुएं से पानी निकालते समय हमें रस्सी को क्या करना पड़ता है बच्चों? खींचना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? रस्सी को बाहर की तरफ खींचना पड़ता है। अगला है, एक आवेशित वस्तु दूसरी अनावेशित वस्तु को अपनी तरफ क्या करती है बच्चों? आकर्षित करती है। क्या करती है? अपनी तरफ आकर्षित करती है। अगला बच्चों, सामान से लदी ट्रॉली को चलाने के लिए हमें उसको क्या करना पड़ता है? धक्का देना पड़ता है। क्या करना पड़ता है? धक्का देना पड़ता है। किसी चुंबक का उत्तरी ध्रुव दूसरे चुंबक के उत्तरी ध्रुव को, देखो दोनों समान ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव, तो क्या करेगा? दूसरे उत्तरी ध्रुव को प्रतिकर्षित करेगा। क्या करेगा बच्चों? प्रतिकर्षित करेगा, यानी कि दूर धकेलेगा। क्या करेगा बच्चों? प्रतिकर्षित करेगा, अपने से दूर धकेलेगा। तो पहली खाली जगह में आ जाएगा खींचना, दूसरे में आकर्षित, तीसरे में धक्का या अपकर्षण और चौथे में प्रतिकर्षित। आगे बच्चों, प्रश्न संख्या चार, एक धनुर्धर यानी धनुष चलाने वाला लक्ष्य पर निशाना साधते हुए अपने धनुष को क्या करता है? खींचता है। तब वह तीर को छोड़ती है। ठीक है, जब वह लड़की उस लक्ष्य पर तीर को छोड़ती है जो लक्ष्य की ओर बढ़ने लगता है, जब वो अपने तीर को कमान से छोड़ेगी तो क्या करेगा? तीर लक्ष्य की ओर बढ़ना शुरू हो जाएगा। इस सूचना के आधार पर निम्नलिखित प्रकथनों में दिए गए शब्दों का उपयोग करके रिक्त स्थानों की क्या करनी है आपको? पूर्ति करनी है। यहाँ पर आपके सामने कुछ शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों की मदद लेते हुए आपको क्या करना है? रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। पहली खाली जगह है, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर एक बल लगाती है जिसके कारण इसकी आकृति में क्या होता है? परिवर्तन होता है। इसमें परिवर्तन होगा धनुष की आकृति में। दूसरा, धनुष को खींचने के लिए धनुर्धर द्वारा लगाया गया बल कौन सा बल है? पेशीय बल, क्योंकि वो अपने हाथों की मदद से, ठीक है, क्या करेगा? धनुष के तीर को खींचेगा। ग, तीर की गति की अवस्था में परिवर्तन के लिए उत्तरदायी बल का प्रकार कौन से बल का प्रकार है? वो संपर्क बल, क्योंकि जब धनुष का तीर वायु में गति करता हुआ आगे बढ़ेगा तो धनुष के तीर और वायु के बीच में क्या होगा? घर्षण होगा। ठीक है, तो वहां पर लगने वाला जो बल है वो है संपर्क बल, और उसकी वजह से धीरे धीरे तीर की गति क्या होगी? कम होगी। ग, जब तीर लक्ष्य की ओर गति करता है तो इस पर लगने वाले बल कौन सा बल होगा? एक तो बच्चों गुरुत्व बल होगा और दूसरा वायु का कौन सा बल होगा? घर्षण बल होगा। ठीक है, गति करता है तो इस पर दो प्रकार के बल कार्य करते हैं, एक गुरुत्व बल और एक वायु का घर्षण बल। तो बच्चों पहले खाली जगह में क्या भरना है? आकृति, दूसरे में पेशीय, तीसरे में संपर्क और चौथे में गुरुत्व बल और घर्षण बल। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पांच, निम्न स्थितियों में बल लगाने वाले कारक तथा जिस वस्तु पर बल लग रहा है उसको पहचानिए और प्रत्येक स्थिति में जिस रूप में बल का प्रभाव दिखाई दे रहा है उसे भी बताइए। यानी यहाँ पर जो हमारे सामने चार कथन दिए गए हैं इसमें बताना है कि बल लगाने वाला कारक कौन सा है, बल किस वस्तु पर लग रहा है और बल का प्रभाव किस रूप में दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो देखो बच्चों, पहला कथन है रस निकालने के लिए नींबू के टुकड़ों को अंगुलियों से दबाना। जब बच्चों हम रस निकालने के लिए नींबू के टुकड़ों को अंगुलियों से दबाते हैं तो वहां पर बल किसके जरिए लग रहा है? अंगुलियों के जरिए। किस पर लग रहा है? नींबू पर। और परिणाम क्या हो रहा है? वहां पर रस का स्राव हो रहा है। दूसरा, दंत मंजन की ट्यूब से पेस्ट को बाहर निकालना। तो बच्चों जब हम दंत मंजन की ट्यूब से पेस्ट को बाहर निकालते हैं तो यहाँ पर बल किसके जरिए लग रहा है? अंगुलियों के जरिए। बल प्रभावित वस्तु कौन सी है? दंत मंजन की जो ट्यूब है उसके ऊपर हम बल लगा रहे हैं और उसका परिणाम क्या हो रहा है? उस ट्यूब से पेस्ट बाहर निकल रहा है। अगला ग, दीवार में लगे हुए हुक से लटकी कमानी के दूसरे सिरे पर लटका एक भार। तो यहाँ पर बच्चों बल का कारक कौन है? वो लटका हुआ भार, जिसकी वजह से उस कमानी पर बल लग रहा है। बल प्रभावित वस्तु कौन सी है? बल का प्रभाव किस पर दिखाई देने को मिल रहा है? कमानी पर। और प्रभाव या परिणाम क्या हो रहा है? कमानी क्या हो रही है? उस भार के कारण लंबी हो रही है। अगला घ, ऊंची कूद करते समय खिलाड़ी द्वारा एक निश्चित ऊंचाई की छड़ को पार करना। तो यहाँ पर बल किसके जरिए लग रहा है? टांग की पेशीय बल के जरिए। बल प्रभावित वस्तु कौन सी है? खिलाड़ी का शरीर, वो बल का प्रभाव दिखा रहा है और उसका परिणाम क्या है कि वो ऊंची कूद कर पा रहा है। ठीक है, आगे प्रश्न संख्या छह, एक औजार बनाते समय कोई लोहार लोहे के गर्म टुकड़े को हथौड़े से पीटता है। पीटने के कारण लगने वाला बल लोहे के टुकड़े को किस प्रकार किस प्रकार प्रभावित करता है? तो बच्चों जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है कि एक औजार बनाने वाला जो लोहार है वो जब लोहे के गर्म टुकड़े को हथौड़े से पीटता है तो पीटने के कारण लगने वाला जो पेशीय बल है वो किसका उदाहरण है? संपर्क बल का। और वो क्या करेगा? लोहे के टुकड़े को फैल दिलाता है, लोहे के टुकड़े को फैला देता है, यानी लोहे की उस आकृति में परिवर्तन कर देता है, जिससे लोहे की जो आकृति है वो क्या हो जाती है? परिवर्तित हो जाती है, बदल जाती है। आगे बच्चों अगला प्रश्न है आपका, एक फुलाए हुए गुब्बारे को एक फुलाए हुए गुब्बारे को संश्लेषित कपड़े के टुकड़े से रगड़कर एक दीवार पर दबाया गया। यह देखा गया कि गुब्बारा दीवार से चिपक जाता है। दीवार तथा गुब्बारे के बीच आकर्षण के लिए उत्तरदायी बल का नाम क्या है? तो बच्चों उस बल का नाम है स्थिर वैद्युत बल। कौन सा बल बच्चों? स्थिर वैद्युत बल। क्योंकि जब बच्चों गुब्बारे को आप किसी संश्लेषित कपड़े से रगड़ोगे तो वहां पर क्या होगा बच्चों? आवेश उत्पन्न होगा। क्या होगा? आवेश उत्पन्न होगा। और उस आवेश की वजह से क्या होगा? विद्युत बल उत्पन्न होगा। कौन सा बल उत्पन्न होगा? विद्युत बल।
और जब आप गुब्बारे को उस दीवार से सब चिपकाओगे तो गुब्बारे के अंदर जो मौजूद वैद्युत बल है वो जब दीवार के साथ क्या करेगा, दीवार के साथ चिपकेगा, उस स्थिति में वो कौन सा बल होगा, स्थिर वैद्युत बल होगा। यानी विद्युत बल तो है गुब्बारे के अंदर, लेकिन वो क्या हो जाएगा, एक जगह स्थिर हो जाएगा। इस वजह से उसका नाम क्या हुआ, स्थिर वैद्युत बल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या आठ, आप अपने हाथ में पानी से भरी एक प्लास्टिक की बाल्टी को लटकाए हुए हैं। बाल्टी पर लगने वाले बलों के नाम बताइए। विचार विमर्श कीजिए कि बाल्टी पर लगने वाले बलों द्वारा इसकी गति की अवस्था में परिवर्तन क्यों नहीं होता। तो बच्चों देखो, जब आप एक हाथ में पकड़कर बाल्टी को ले जाते हैं या बाल्टी को पकड़ते हैं तो बाल्टी पर दो प्रकार के बल लगते हैं। कितने प्रकार के? दो प्रकार के बल। एक कौन सा बल लगेगा? एक लगेगा बच्चों ऊपर की तरफ गुरुत्वीय बल। कौन सा बल लगेगा? गुरुत्वीय बल जी। और एक नीचे की तरफ तनाव बल लगेगा, टेंशन बल टी। तो उस बाल्टी के ऊपर दो बल लग रहे हैं, एक गुरुत्व बल और एक तनाव बल। और बाल्टी पर लगने वाले बलों के द्वारा इसकी गति की अवस्था परिवर्तन इसलिए नहीं होती क्योंकि इस दिशा में लगने वाला जो कुल नेट बल है वो कितना है, शून्य। यानी ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ लगने वाले बल की जो मात्रा है वो कैसी है, समान है। यानी गुरुत्व बल का मान तनाव बल के बराबर है। ठीक है, इस वजह से बाल्टी पर लगने वाला जो कुल परिणामी बल है, जो नेट बल है, वो कितना है, वो है आपका शून्य। इस वजह से इस बाल्टी की अवस्था में किसी भी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है। ठीक है, आगे बच्चों प्रश्न संख्या नौ। देखो बच्चों क्या दिया हुआ है कि किसी उपग्रह को इसकी कक्षा में प्रमोचित यानी लॉन्च करने के लिए किसी रॉकेट को ऊपर की ओर प्रक्षेपित किया गया। प्रमोशन मंच को छोड़ने के तुरंत बाद रॉकेट पर लगने वाले दो बलों के नाम। जब किसी उपग्रह को किसी लॉन्च वाले स्थान से रॉकेट को ऊपर की तरफ छोड़ा जाता है तो जब उस लॉन्च पैड को उस रॉकेट के द्वारा छोड़ दिया जाता है, उसके बाद रॉकेट पर कौन से दो बल कार्य करते हैं? तो बच्चों एक तो धरती पर गुरुत्वाकर्षण बल जो कि नीचे की ओर कार्य करता है, और एक ईंधन के जलने से उत्सर्जित गैसों का निर्मोचित बल जो वह कहां पर काम करता है, ऊपर की तरफ। तो उस रॉकेट पर दो प्रकार के बल कार्य करते हैं, एक गुरुत्वाकर्षण बल जो कि धरती का है वो नीचे की ओर उसे खींचने का प्रयास करेगा, और जो रॉकेट के अंदर ईंधन जल रहा है उससे जो गैस लग रही है, ठीक है, क्या हो रहा है, जो गैस उत्सर्जित हो रही है उस गैस के कारण एक जो बल उत्पन्न हो रहा है वो बल क्या कार्य करेगा, वो बल उसे ऊपर की ओर गति कराने में सहायक होगा। ठीक है, तो उस रॉकेट पर दो प्रकार के बल लगेंगे, एक धरती धरती का गुरुत्वाकर्षण बल और उस रॉकेट के अंदर ईंधन से जलने से उत्सर्जित जो गैस है उनके द्वारा निर्मोचित बल। तो दो तरह के बल यहाँ पर कार्य करते हैं। आगे बच्चों, जब किसी ड्रॉपर के संचू नोजल को पानी में रखकर इसके बल्ब को दबाते हैं तो ड्रॉपर की वायु बुलबुलों के रूप में बाहर निकलती हुई दिखाई देती है। सही बात है। बल्ब पर से दाब हटा लेने पर ड्रॉपर में पानी भर जाता है। ड्रॉपर में पानी के चढ़ने का कारण क्या है? तो बच्चों ड्रॉपर में पानी के चढ़ने का जो कारण है वो है बच्चों वायुमंडलीय दाब। क्या है बच्चों? वायुमंडलीय दाब। आगे बच्चों, तो इस तरह बच्चों हमने आपके अध्याय आठ के अभ्यास के समस्त प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।